ओम शांति 3 डिसंबर 2021 बाबा के महवाख्य मीठे बच्चे सवेरे सवेरे उठकर शेव बाबा से गुद मॉनिंग जरूर करो उठते ही शेव बाबा की याद आये किसी देह धारी की नहीं प्रश्न कौनसा कॉंट्राक्ट ठेका एक बाब के सिवाई दूसरा कोई नहीं उठा सकता है उत्तर पावन दुनिया बनाने का कॉंट्राक्ट एक बाब का है यह कॉंट्राक्ट दूसरा कोई उठा नहीं सकता सन्यासी पावन बनकर इस दुनिया को थमाते अवश्य है लेकिन वह पावन दुनिया बनाने का कॉन्ट्राक्ट नहीं उठाते बाप बच्चों को पावन बनने की युक्ती बताते हैं बच्चे धन्दा धोरी करते एक बाप को याद करो एक बाप से बुद्धी योग लगाओ गीत यह कौन आज आया सवेरे सवेरे ओम शांती रुहानी बच्चों प्रती बाप बैठ समझाते हैं अगर शिव भगवानु वाच कहे तो भी शिव नाम के मनुश्य बहुत हैं इसलिए यह कहना पड़े कि रुहानी बाप रुहानी बच्चों प्रती पहले पहले याद प्यार दे रहे हैं प्रातह को पहले पहले गुद मॉनिंग किया जाता है तुमने भी गुद मॉनिंग सुना सवेरे सवेरे कौन आकर गुद मॉनिंग करते ही बाप आते ही हैं सवेरे यह है बेहद का सवेरा और रात जिसको कोई मुनश्य मात्र नहीं जनते बच्चों में भी नंबरवार पुरुशार्थ अनुसार जनते हैं भल बच्चे बने हैं परंतु सवेरे उठ करके बाप को याद नहीं करते सवेरे उठ करके पहले पहले शिव बाबा से गुद मॉनिंग करे अर्थात याद करे तो बहुत खुशी भी रहे परंतु बहुत बच्चे हैं जो सवेरे उठ कर बाबा को बिलकुल याद नहीं करते भक्ती मार्ग में भी मनुश्य सवेरे उठ कर भक्ती करते पूजा करते, माला फेरते, मंत्र जबते वह साकार की भक्ती करते हैं, मूर्तिया सामने आचाती है, शिव का जो पुझारी होगा, उनको भी जो बड़ा शिवलिंग बनाते हैं, वह मूर्तियाद आजाएगी, वह है रॉंग, अब तो तुम बच्चों को अपने को आत्मा निश्चे करना है, और सवेरे उठकर बाबा से बाते करनी हैं, बाबा, गुद मॉनिंग, परन्तु बाबा जानते हैं, यह टेव आदत किसको भी नहीं पड़ी हुई है, बाप कहते हैं, बच्चे, तुम्हारे सिर पर आधा कल्प का बोजह है, वह उतरता ही नहीं है, क्योंकि याद नहीं करते, कोई कोई के तो और ही पाप भड़ते जाते हीं, जैसे चूहा फूक देता और काटता भी है, माया भी चूहे मिसल काटती रहती है, सिर के बाल काट देती है, पता भी नहीं पड़ता, भल कोई अपने को ग्यानी समझते हैं, परन्तु बाबा अच्छी रिती जनते हैं, कि याद में बिलकुल कच्चे हैं, अपनी दिल से पूछना है, कि हम सवेरे उठकर बाप को याद करते हैं, बेहद का बाप तुमको बेहद के सवेरे में आकर मिला है, सन्यासी भी उठकर भ्रह्म को याद करेंगे, मनुश्य उठते हैं, मित्र संभंधी दोस्तों आदी को याद करेंगे, कोई भगत होगा, तो अपने देवताउं को याद करेंगे, पापात्मय पापात्माउं से गुड मॉनिंग करेंगी, अथवा याद करेंगी, याद करना होता है सवेरे, भगती भी सवेरे में करते हैं, परन्तु भगवान की भगती कोई भी करते नहीं, क्योंकि भगवान को जनते ही नहीं, भल कहते हैं कि भगती का फल देने वाला भगवान है, ओ गौड फादर भी कहते ही, यहाँ आत्मा कहती है, परन्तु परमात्मा को कोई भी यथार्त नहीं जनते, जब भगवान खुद आकर अपना परिचे दे, तब यहाँ जान सके, नहीं तो सब नेती नेती कहते ही, अर्थात हम नहीं जनते, तो परमात्मा इस समय ही आकर बतलाते हैं, मैं कौन हूँ, परन्तु बच्चों में भी बहुत हैं, बड़े-बड़े महारती सेंटर संभालने वाले बाप को पूरा नहीं जनते, उस लव से बाप को याद नहीं करते, सवेरे उठ करके प्यार से गुड मॉनिंग करना, ज्यान के चिंतन में रहना, यह भी नहीं करते, याद करे तो खुशी का पारा छड़े, परन्तु माया छड़ने नहीं देती, अगर बाप से कहां बेयद भी की, तो माया एकदम बुद्धी योग तोड डालती है, फिर वाहियात फाल्तु बातों में बुद्धी लगी रहती है, स्वर्ग का मालिक बनना कोई मासी का घर थोड़े है, प्रजा बनना तो सहज है, तुम आगे चल कर देखेंगे, तीस चालिस वर्ष वाले भी तूट पड़ेंगे, माया एकदम उड़ा देगी, राजाई पद पान ही सकेंगे, पहले से ही मर जाएंगे, तो फिर राजाई कहां से मिलेगी, यह राज बाबा खोलते नहीं है, माया भी देखती हैं, मैं आधा कल्प राज्य करने वाली यह मेरे उपर जीत पाते हीं, फिर शिबाबा को एकदम भोल जाते हीं, कहां कहां इनके भ्रमा बाबा के भी नाम रूप में फस पड़ते हीं, शिबाबा को याद नहीं करते, जिन में ख्रोध, लोभ, मोह का भोत होगा, वह क्या बाबा को याद करेंगे, नाम रूप में इतना फस्ते हैं, बात मत पूछो, देह अभिमान में लटक पड़ते हीं, शिबाबा कहते हैं, ग्रहस्त व्यवहार में रहकर, शिबाबा को याद करते रहो, तब कर्मातीत अवस्था बने, मूल बात है याद की, इसी में मेहनत है, याद बिगर सतो प्रधान बन नहीं सकते, ना उन्च पद पास सकेंगे, बुधी योग और तरफ भटकता रहेगा कोई बच्चे तो बहुत दिल्वा जान, सिक्व प्रेम से बाप को याद करते हैं, बाबा से गुद मॉनिंग करके कहना चाहिए, बाबा हम आपकी याद में रहते हैं, क्योंकि सिर पर पापों का बोज़ा बहुत है, अगर बाबा की याद में नहीं रहेंगे, तो पापों का बोज़ा कैसे उत्रेगा, आधा कल्ब देह अभिमान रहा है, तो जाता नहीं, देवताये वहां आतम अभिमानी रहते हैं, भल परमात्म को नहीं जनते, यह तो समझते हैं, हम आतमा एक शरीर छोड दूसरा लेते हैं, रचेता को अगर जाने, तो रचना बाप की जाइदाद को भी जाने, वहां यह नौलिज रहती नहीं, बाप कहते हैं, यह नौलिज मैं तुमको देता हूं, फिर यह ज्ञान प्रायलोप होज जाता है, यह ज्ञान फिर परमपरा चलने का नहीं है, ना आतमा को ना परमातमा को जनते हैं, अभी तुम जनते हो, सब आतमाओं को कैसे अपना अपना पाट मिला हुआ है, अच्छे ते अच्छे पाट धारी तुम हो, इस समय तुम इस विश्व को अपनी बादशाही बनाते हो, हीरो एंड हीरोईन पार्ट तुम्हारा है, मोल बात है बाप को याद करने की, बाबा जनते हैं, प्रदर्शनी में बहुत हैं, जो सर्विस अच्छे करते हैं, परन्तु याद में बहुत कमजोर हैं, अकल नहीं है कि कैसे सवेरे उठकर बाबा से गुड मॉनिंग करनी चाहिए, भल टॉपिक्स पर ख्याल चलाते हैं, वह तो कॉमन हैं, टॉपिक्स तो रोज रोज नई निकाल समझा सकते हैं, परन्तु मुख्य बात है, बाब को लव से याद करना, तो पाप कट जाए, बाबा जानते हैं, बच्चों की ऐसी अवस्था अभी नहीं है, बाबा नाम नहीं सुनाते हैं, अगर बाबा नाम सुनावे, तो जो पैसे की अवस्था है, सो गिर कर पाई की बन जाए, इस ग्यान में समझ चाहिए, ऐसे नहीं, कोई कहे, तुम पीला दिखाई पड़ते हो, बीमार हो, तो या सुनने से ही भुखार चड़ जाए, ऐसा कच्चा नहीं बनना है, हिम्मत चाहिए, सर्विसबल बच्चे थोड़े तूट सकते हैं, वह तो फकुर में रहते हैं, धंदा दोरी करते हैं, बाबा की याद रखनी है, बाबा से गुड मॉनिंग करते रहना चाहिए, बड़ी भारी मन्जिल है, राजाई पद पाना है, तो मेहनत भी करनी है, जो कल्प पहले बने हैं, उन्हों को आगे चल कर मालुम पढ़ता जाएगा, छिपा कोई नहीं रहेगा, स्कूल में टीचर स्टूडेंट को जानते हैं, और रेजिस्टर भी रखते हैं, उन्से भी पता पढ़ जाता है, इसमें मुख्य सब्चेक्ट होती है भाषा की, यहां मुख्य सब्चेक्ट है याद की, नौलिज तो सहज है, बच्चे भी समझा सकते हैं, छोटे पन में बुध्धी तीखी होती है धारण करने की, बोढ़िया इतना नहीं समझा सकती हैं, यहां भी कुमारियों का बाबा जास्ती मान रखते हैं, सिरफ नाम रूप में फस उल्टा लटक कहां उल्लू ना बन जाए, इस समय सब मनुष्य उल्लू मिसल उल्टे लटके हुए हैं, फिर सुल्टा होने से अल्ला के बच्चे बन जाएंगे, पर्मात्मा को सर्वव्यापी कहने से ही सब मनुष्य पर्मात्मा से बेमुख हो पड़े हैं, सन्यासी खुद अपनी पूजा कराते हैं, नहीं तो कहना चाहिए कि तुम हमारे उपर फोल क्यों छड़ाते हो, सब सन्यासीओं को गुरू बनाते हैं, वह सन्यासी वो ग्रहसती, फिर फॉलोवर्स कैसे हो सकते, जब सन्यासी बने तब फॉलोवर्स कह सके, फिर उन्हों को कोई समझा भी नहीं सकता, कि तुम अपने को follower कह नहीं सकते बाबा किसको कहना सके कि तुम follower हो जब guarantee करे पावन बनने की तब है बात जब प्रतिज्या करते हैं तो खोद लिख कर भेज देते हैं परन्तु जब गिरते हैं काला मुख करते हैं तो नहीं लिखते क्योंकि लज्चा आती है यह बड़ी भारी छोट है फिर बाबा से बुद्धी योग लगना सके पतित से तो हम नफरत करते हैं बाबा कहते हैं विश्ख खाने वाले बहुत खराब है पवित्र बनना अच्छा है न? मैं आकर पवित्र बनाने का कॉंट्राक्ट उठाता हूँ कि हम पवित्र दुनिया बना कर ही दिखाएंगे कल्प कल्प मुझे कॉंट्राक्टर को ही बुलाते हैं कि हे पतित पावन आवो दुसरा कोई ऐसा कॉंट्राक्टर होता नहीं एक मुझे ही कॉंट्राक्ट मिला हुआ है मैं ही पावन दुनिया बनाऊंगा कल्प कल्प मैं आकर यह कॉंट्राक्ट पूरा करता हूँ सन्यासियों को फेर यह कॉंट्राक्ट मिला हुआ है कि पवित्र रह भारत को थमाना है क्योंकि सबसे पवित्र भारत ही था जिसको सुवर्ग कहते हैं वहां देवताय सर्वगुण संपन संपोर्ण निर्विकारी थे उनकी महिमा गाते हैं यह गायन और देशों में नहीं है वहां चित्र तो है नहीं यह सुवर्ग के मालिक थे लक्ष्मी नारायन को गौड गौडस कहते हैं बहुत प्रेम से पुराने चित्रों को खरीद करते हैं लौड कृष्णा का चित्र मांगते हैं सबसे जास्ती लौड कृष्णा को पसंद करते हैं तुम बच्चों को यह फूर्णा रखना है कि हमें सतु प्रधान बनना है माया फत्काती तड़फाती तो बहुत है एकदम नामरूप में फस पढ़ते हैं शिबाबा को याद ही नहीं करते बाबा बार बार समझाते हैं हमेशा यह समझो कि यह शिबाबा हमको समझा रहे हैं यह भ्रम्मा कुछ नहीं बोलता फिर भी शिबाबा को भूलकर नामरूप को याद करते रहते हैं वह फिर ख्यापद पाएंगे पहले तो श्रीमत पर चलना है शिबाबा कहते हैं भूतुं को भगाओ देह अभिमान को भगाओ हम आत्मा हैं और बहुत मीठा बनना है बाबा कहते हैं देह सहित देह के सभी संभंदों को भूलते जाओ मुझे याद करो हतकारडे दिल यारडे मैं पुराना माश्यक हूँ ऐसे कोई और को समझाने आएगा ही नहीं बाप ही इस समय तुमको आकर रुहानी आशिक बनाते हैं अब तुम्हारी आत्मा जानती है कि हमारा माश्यक शेबाबा है उनसे स्वर्ग का वर्सा पाना है ऐसे शेबाबा को सवेरे सवेरे उठकर गुद मॉनिंग करो याद करो जितना याद करेंगे उतना पाप कटते जाएंगे देह अभिमान तूटता जाएगा ऐसा अभियास करते करते वह अवस्था जम जाएगी याद में बैठे होंगे गराहक आएगा उस तरफ ख्याल नहीं चाएगा फिर उनको भी बताएंगे हम याद में बैठे थे बड़ा मजा आ रहा है गराहक को सवदा दिया फिर बाबा की याद में तुमको कर्मातीत बनने का पुरशार्थ करना है बाबा बहुत युक्तिया बतलाते हैं इनके भ्रमा के लिए कहते हैं इनके उपर तो बहुत मामले हैं तुमको फुर्सत जास्ती मिलती हैं याद करने की बाबा मिसाल बताते हैं भोजन पर शिबाबा को याद करके बैठते हैं कि हम दोनों इकटे खाते हैं, फिर भूल जाता हूँ, सबसे जास्ती जंजट इस बाप के उपर रहते हैं, तुम्हारा बाप के साथ बहुत लव रहना चाहिए, रात्री बारा बजे के बाद एम शुरू होता है, रात्री को जल्दी सो जाओ, फिर जल्दी उठकर याद करो, उठने से ही कहो बाबा गुड मॉनिंग, और कोई तरफ बुधी न जाए, बाबा तो हर एक बच्चे को जानते हैं, तुम्हारी भविश्य के लिए बड़ी भारी कमाई है, कल्प कल्पांतर यह कमाई काम में आएगी, कोई भी भूत नहीं आना चाहिए, ख्रोद भी कम नहीं है, मोह भी खराब है, जितना हो सके बाबा की याद में बैठ पावन बनना है, जैसे बाबा ज्यान का सागर है, बच्चों को भी बनना है, परन्तु सागर तो एक होता है न, बाकी सब नदिया कहेंगे, ख्रोद है सेकिन नमबर दुश्मन, बड़ा नुकसान कर देते हैं, एक दो का जी जलाते हैं, लोभी भी, एक दो का जी जलाते हैं, मोह का भूत तो सत्यानाश कर देते हैं, मोह के कारण, शिबाबा की याद भूल, अपने बच्चों को याद करते रहेंगे, नश्टो मोहा वाले अडोल अवस्था में रहते हैं, अच्छा, मीठे मीठे सिखिलदे बच्चों प्रती, मात पिता बाप दादा का नंबर वार पुर्शार्त अनुसार, याद प्यार और गुद मॉनिंग, रुखानी बाब की रुखानी बच्चों को नमस्ते, धारना के लिए मुख्यसार, पहला अच्छी सर्विस करने के साथ साथ, दिल्वा जान से बाप को याद करना है, सवेरे उठते ही, प्यार से कहना है, बाबा गुद मॉनिंग, कर्म करते भी याद का अभ्यास करना है, दूसरा, किसी देहधारी के नाम रूप में नहीं अटकना है, ज्यान के चिंतन में रहना है, व्यर्थ बाते नहीं करनी है, वर्तान, तडफती हुई भिकारी, प्यासी आत्मों की प्यास बुझाने वाले सर्व खजाने से संपन्न भव, जैसे लहरों में लहराती, वडूबती हुई आत्मा, एक तिनके का सहारा ढूंडती है, ऐसे दुक की एक लहर आने दो, फिर देखना, अनेक सुख शंती की भिकारी आत्मा है, तडफते हुई आपके सामने आएंगी, ऐसी प्यासी आत्माउं की प्यास बुझाने के लिए, अपने को अतिंद्रिय सुख वसर्व शक्तियों से सर्व खजानों से भरपोर करू, सर्व खजाने इतने जमा हो जो अपनी स्थिती भी कायम रहे, और अन्या आत्माउं को भी संपन्न बना सको। स्लोगन कल्यान की भावना रख, शिक्षा दो, तो शिक्षाये दिल से लगेंगी ओम श्यंति